तीन ऐसे फैक्ट्स जो आपको पता होने चाहिए, अगर नहीं पता तो
अरे टेंशन नहीं लेने का, अपन है ना।
आपने कारखानों की छतों पर लगी एक गोल चक्री तो जरूर देखी होगी, तो आपके मन में ये ख्याल जरूर आया होगा कि आखिर ये गोल चक्री क्यों लगाई जाती है। तो चलिए जानते हैं इसके पीछे का राज। दरअसल इसका नाम टर्बो वेंटिलेटर है। इसके अलावा एयर वेंटिलेटर, टरबाइन वेंटिलेटर और रूफ एक्सट्रैक्टर जैसे नामों से भी इसे जाना जाता है। टर्बो वेंटिलेटर के पंखे गोल गोल घूमते रहते हैं और इनका सबसे मुख्य काम फैक्ट्रियों या बिल्डिंगों की गर्म हवा को बाहर पास करना होता है। नेक्स्ट, कोल्ड ड्रिंक तो आपने जरूर पी होगी और ये भी नोटिस किया होगा कि इनकी बोतल ऊपर से थोड़ी खाली होती है। कोल्ड ड्रिंक की बोतलों को ऊपर तक नहीं भरा जाता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है ऐसा क्यों किया जाता है? दरअसल सॉफ्ट ड्रिंक की पैकिंग के समय कमरे के तापमान को ठंडा करके पैक किया जाता है। इसके बाद बोतलों को कई बार अलग अलग तापमान में ज़रूरत के हिसाब से छोड़ा जाता है। ऐसे में बोतलों का तापमान बढ़ने लगता है। सॉफ्ट ड्रिंक के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, इसलिए जब बोतलों का तापमान बढ़ता है तो गैस लिक्विड फॉर्म में बाहर आ जाती है। ज़्यादा तापमान होने की वजह से ये एक्सपेंड होने लगती है, जिससे बोतलों के अंदर का प्रेशर बढ़ने लगता है। गैस का दबाव इतना हो सकता है कि वो प्लास्टिक को भी फाड़ सकती है। वहीं अगर बोतल को ठंडा किया जाए तो वो सिकुड़ने लगती है। ऐसे में एयर गैप नहीं हुआ तो कोल्ड ड्रिंक बोतल के बाहर गिरने लगेगी। नेक्स्ट, आपने गौर किया होगा कि हमारे हाथ और पैर अगर ज़्यादा समय तक पानी में रहते हैं तो हथेली और तलवे की स्किन सिकुड़ने लगती है। ऐसा इसलिए होता है हमारी चमड़ी के ऊपरी हिस्से पर सीबम नामक ऑयल होता है जो कि हमारी स्किन को लुब्रिकेट करता है। यही ऑयल स्किन पर पानी को टिकने नहीं देता, लेकिन ज़्यादा देर तक पानी में रहने पर सीबम ऑयल खत्म हो जाता है और पानी स्किन के अंदर जाने लगता है। वहीं हाथ पैर में केराटिन की मात्रा ज़्यादा होती है जो कि पानी को सुखाने में मदद करता है। इस वजह से स्किन सिकुड़ने की प्रक्रिया इन दो अंगों पर ज़्यादा नजर आती है।